लखनऊ में अखिलेश यादव ने भाजपा पर साधा निशाना, आरिफ पर मुकदमा दर्ज होने पर भड़के अखिलेश। अमरोहा में विजय शंकर तिवारी का प्रणीत गुप्ता ने किया स्वागत, राष्ट्रीय प्रवक्ता ने राहुल गांधी पर साधा निशाना। फतेहपुर में बदमाशों ने होमगार्ड पर किया जानलेवा हमला, घायल होमगार्ड को अस्पताल में कराया गया भर्ती। रायबरेली में बिजली विभाग के अधिकारियों की लापरवाही आई सामने, बिना किसी सुरक्षा किट के खंभे पर चढ़ा संविदा कर्मी। शाहजहांपुर में दो सचल पशु चिकित्सा वाहन किए गए रवाना, घायल पशुओं को समय पर मिलेगा इलाज। नमस्कार, मैं हूँ मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं देश का लोकप्रिय चैनल प्राइम टीवी। चलिए रुक करते हैं यूपी की बड़ी खबरों की ओर, जहाँ लखनऊ में सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जहाँ उन्होंने भाजपा सरकार पर जमकर निशाना साधा। आगे क्या कुछ कहा है सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने, चलिए आपको सुनाते हैं। तो आरिफ पर मुकदमा दर्ज होने पर अखिलेश यादव इस दौरान भड़क उठे हैं और अखिलेश यादव ने भाजपा पर जमकर निशाना भी साधा है और आरिफ पर मुकदमा दर्ज होने पर अखिलेश यादव भड़के हुए भी नजर आए, जबकि इस दौरान अखिलेश यादव ने आज वापस आ रहे अतीक अहमद को लेकर भी भाजपा सरकार से बड़ा सवाल किया है। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए जो है एक तरफ आरिफ पर मुकदमा दर्ज होने से अखिलेश यादव भड़के हैं, तो वहीं अखिलेश यादव ने आज अतीक के वापस आने पर भी तमाम तरीके के सवाल सरकार पर खड़े करते हुए मीडिया से प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। तो अखिलेश यादव ने भाजपा सरकार पर जमकर निशाना साधा है। आरिफ पर मुकदमा दर्ज होने पर अखिलेश यादव भड़क उठे, तो वहीं दूसरी तरफ आज अतीक अहमद के वापस आने पर भी अखिलेश यादव ने भाजपा सरकार पर निशाना उठाया है। आपको बताते चले कि आरिफ और सारस की दोस्ती इन दिनों यूपी की राजनीति की धुरी बनी हुई है, जहाँ एक तरफ आरिफ और सारस की दोस्ती पर अखिलेश यादव भाजपा सरकार पर सवाल खड़ा कर रहे हैं, तो वहीं अखिलेश यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए आरिफ पर मुकदमा दर्ज होने के लिए भाजपा सरकार को जिम्मेदार ठहराया है और इस दौरान अखिलेश यादव भड़क भी गए थे।
अमरोहा पहुँचे विश्व हिंदू परिषद के राष्ट्रीय प्रवक्ता विजय शंकर तिवारी ने नगर में विश्व हिंदू परिषद के राष्ट्रीय प्रवक्ता विजय शंकर तिवारी का सीएल गुप्ता एक्सपोर्ट लिमिटेड के डायरेक्टर प्रणीत गुप्ता ने स्वागत किया, जिसके बाद उन्होंने प्रेस वार्ता की। विश्व हिंदू परिषद के राष्ट्रीय प्रवक्ता विजय शंकर तिवारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान राहुल गांधी पर निशाना साधा और निशाना साधते हुए कहा कि जब अदालत ने उन्हें अपराधी घोषित कर दिया है तो अब उनको देश की जनता ही जवाब देगी।
देखो ऐसा है, ये कह, कभी कहते हैं हम कागज नहीं दिखाएँगे, कभी कहते हैं हम माफी नहीं मांगेंगे। न्यायालय ने जिसको अपराधी घोषित कर दिया है, जब वो ये कहता है कि मैं माफी नहीं मांगूँगा तो जनता को निर्णय करने दीजिए ना, क्या है। अपराधी का मतलब है कि अगर गलती स्वीकार करता है उसे माफी मांगनी चाहिए। और अपराध सिद्ध होने के बाद अगर न्यायालय कोई निर्णय देता है और वो कहता है मैं माफी नहीं मांगूँगा, तो देश की जनता को तय करने दीजिए ना अपराधियों के साथ क्या करना होता है।
रायबरेली में जिलाधिकारी ने गौवंशों के स्वास्थ्य सुरक्षा के लिए वेटरनिटी मोबाइल वाहनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। बताया जा रहा है कि गौवंशों के स्वास्थ्य सुरक्षा को लेकर उत्तर प्रदेश के मुखिया मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देशन में जिलाधिकारी मालव श्रीवास्तव ने बताया कि गौवंशों के स्वास्थ्य सुरक्षा को लेकर दो मोबाइल वेटरनिटी वैन को सभी अधिकारियों और विधायक अशोक कोरी के साथ हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है।
आज माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा प्रदेश स्तर पे मोबाइल वेटनरी यूनिट को फ्लैग ऑफ किया गया है और हम लोगों ने उसका सजीव प्रसारण देखा है अभी सभी अधिकारियों ने और माननीय विधायक जी भी रहे हम लोग के साथ और अब जनपद स्तर पर भी ये फ्लैग ऑफ हुआ है एमवीयू। तो इसमें उन्नीस सौ बासठ एक टोल फ्री नंबर है जिस पर कोई भी कॉल कर सकता है अगर उनको अपने पशु का इलाज करवाना है। तो ये एक वाहन है जिसमें सारी सुविधाएँ युक्त हैं और वो वहाँ पर पहुंचकर तुरंत पशु चिकित्सा करेगी, सुविधाएँ देगी। और इसके अलावा इनका रूट चार्ट भी तय है, तो अगर कॉल नहीं भी आ रही है तो आप उस समय में भी ये लोग अपने रूट चार्ट के अनुसार जगह-जगह भ्रमण करके पशुओं के लिए ये सुविधा उपलब्ध कराएँगे।
मैम रायबरेली जिले के लिए कितने गाय?
इस समय दो वाहन हैं, लेकिन हम लोग को बताया गया कि और भी वाहन आने वाले समय में हम लोग के यहाँ प्राप्त हो जाएँगे। जो आज वहाँ से फ्लैग ऑफ हुए हैं स्टेट लेवल से, वो अलग-अलग जिलों में पहुँचेंगे।
रायबरेली में खीरो थाना क्षेत्र के एक गाँव में बिजली विभाग के अधिकारियों की लापरवाही से जान जोखिम में डालकर बगैर किसी सुरक्षा किट के खंभे में चढ़कर लाइन काटने का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, जहाँ बिजली काटने का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होते ही बिजली विभाग के अधिकारियों में हड़कंप मच गया है। बताया जा रहा है कि बिजली चोरी और बकाया विद्युत बिल के भुगतान के लिए चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है, जिसके लिए बिजली विभाग के अधिकारियों के द्वारा कई टीमों का गठन किया गया है। वहीं खीरो थाना क्षेत्र के अंतर्गत एक गाँव में बिजली विभाग में तैनात संविदा कर्मी बगैर किसी सुरक्षा किट के खंभे में चढ़कर लाइन काटता हुआ नजर आया।
गोंडा में धानेपुर नगर पंचायत क्षेत्र के मुजहना ग्राम पंचायत के प्राइमरी स्कूल का कायाकल्प योजना के तहत बने तीन स्मार्ट सिटी कक्षों का लोकार्पण हुआ। बताया जा रहा है कि विद्यालय में स्मार्ट क्लास के साथ बच्चों को खेलने के लिए झूला, स्केटिंग स्लाइडर लगवाए गए हैं। साथ ही आवागमन के लिए विद्यालय में इंटरलॉकिंग, रसोई घर सहित प्राइमरी स्कूल को मॉडल प्राइमरी स्कूल के रूप में विकसित किया गया है, जो कि किसी भी प्राइवेट स्कूल को मात दे सकता है। इस मौके पर विधायक विनय कुमार ने जानकारी देते हुए बताया कि नगर पंचायत धानेपुर को आदर्श नगर पंचायत में शामिल किया गया है और क्षेत्र के सभी सरकारी स्कूलों को हाईटेक बनाने की तैयारी है।
ग्राम पंचायत हुआ करती थी तो उसमें प्राथमिक विद्यालय मुजैना फर्स्ट में विद्यालय का कायाकल्प कराया गया है और बहुत ही अच्छा कार्य हुआ है। विद्यालय कमरे के अंदर बढ़िया बेंचें लगाई गई हैं और स्मार्ट क्लास बनाया गया है, स्मार्ट टीवी लगाई गई है, बढ़िया सा ब्लैक बोर्ड है। तो बहुत ही अच्छा दो तीन कमरे का आज लोकार्पण हुआ है और पूरे विद्यालय में इंटरलॉकिंग की सुविधा जो पहले कच्चा रास्ता था।
खबर अमेठी से है, जहाँ एक बार फिर संदिग्ध परिस्थितियों में विवाहिता की मौत से क्षेत्र में हड़कंप मच गया है। इस घटना से पुलिस पर कई सवाल भी उठ रहे हैं। दरअसल संदिग्ध परिस्थितियों में घर के अंदर फांसी के फंदे से लटका हुआ विवाहिता का शव मिला था, जिसकी सूचना पर पहुँचे पुलिस ने अब शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और जाँच पड़ताल में जुट गई है। वहीं मायके पक्ष का पुलिस पर गंभीर आरोप है। मायके पक्ष वालों ने कहा कि बिना मौजूदगी के आनन फानन में शव को कब्जे में लेकर साक्ष्यों से खिलवाड़ किया गया। वही घटना इन्हौना थाना क्षेत्र के गाँव भट्टा का पूर्वा मंजरे शेखन गाँव का बताया जा रहा।
ससुराल में सात बजे फ़ोन गया, उसको मार डाला गया साहब तो हमको सात बजे फ़ोन गया। तो हम पहुँचे सात बजे तो लाश पैक कर दी गई। हमारे घर वाले को किसी को देखने को नहीं मिला। हम कार्रवाई चाहते हैं ये कि गाड़ी उन्होंने मांगा तो दो साल शादी को हो गए, हम गाड़ी नहीं दे पाए, इसलिए हमारी।
प्रदेश में बदमाशों का खौफ कम नहीं हो रहा है। आए दिन प्रतिदिन बदमाशों ने हत्या जैसी घटना को अंजाम देकर वो फरार हो जाते हैं। वहीं अब ताजा मामला फतेहपुर से सामने आया, जहाँ संदिग्ध अवस्था में गन शॉट का शिकार हुआ अधेड़ होमगार्ड छर्रे लगने की बात सामने आई है। पुलिस फोर्स ने घायलों को हॉस्पिटल में भर्ती कराया है। वहीं जानकारी के मुताबिक हुसैनगंज रोड में अधेड़ का अज्ञात लोगों ने वाहन के माध्यम से पीछा किया था, फिर इस पूरी घटना को अंजाम दिया। घायल होमगार्ड के पद पर तैनात है, वहीं 112 में वर्तमान समय में काम कर रहे हैं। गाजीपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत शाह में 112 में वो तैनात है। वहीं घटना की जानकारी के बाद एसपी और थाने का फोर्स जिला अस्पताल पहुँचे हैं।
शाहजहांपुर के विकास भवन परिसर में सीडीओ श्याम बहादुर सिंह ने दो सचल पशु चिकित्सा वाहन को हरी झंडी दिखाते हुए रवाना किया है। इस दौरान सीडीओ श्याम बहादुर सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि पूरे यूपी में मुख्यमंत्री द्वारा 520 सचल पशु चिकित्सा वाहन लॉन्च किए गए हैं, जिसमें शाहजहांपुर जनपद को 9 वाहन मिले हैं, जिसके माध्यम से अब घायल पशुओं को समय पर बेहतर और अच्छा इलाज मिलेगा। संगम नगरी प्रयागराज में तेज रफ्तार का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। आए दिन जिले में सड़क हादसे की खबरें सामने आती हैं। वहीं अब ताजा मामला प्रयागराज के थाना हंडिया क्षेत्र के बरौद कस्बे से सामने आया, जहां हॉस्पिटल में मरीज को खाना देकर वापस आते समय मोटरसाइकिल सवार को रोड रोडवेज बस ने टक्कर मार दी है, जिसकी मौके पर ही दो लोगों की मौत हो गई है। मौके पर पहुंचे स्थानीय लोगों ने दुर्घटना की सूचना तत्काल पुलिस को दी। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने सभी घायलों को इलाज के लिए अब अस्पताल में भर्ती करा दिया है। साथ ही पुलिस ने बस को हिरासत में ले लिया है। प्रयागराज में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला। इस दौरान बस ने बाइक सवारों को टक्कर मार दी, जिसमें दो लोगों की मौत की खबर आई है। पहले तो उन सभी को घायल अवस्था में अस्पताल पहुंचाया गया, जहां डॉक्टरों ने दोनों को मृत घोषित कर दिया। खबर रायबरेली से है, जहां संदिग्ध परिस्थितियों में किशोरी ने फांसी लगा ली, जिसकी मौके पर ही मौत हो गई। पूरा मामला गुरबख्शगंज थाना क्षेत्र के अंतर्गत कोसा गांव का है, जहां की रहने वाली किशोरी ने संदिग्ध परिस्थितियों में छत में लगे हुक में साड़ी का फंदा बनाकर फांसी के फंदे पर झूल गई, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई है। वहीं किशोरी की मौत से परिजनों में कोहराम मच गया है और घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और अब आगे कार्रवाई में जुट गई है। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। देश भर की तमाम बड़ी और ताजा तरीन खबरों के लिए आप देखते रहिए प्राइम टीवी।